दोस्तों, अगर आपकी company bank KYC नहीं कर रही है और आप परेशान हो चुके हैं, कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिल रहा है, तो क्या मैं आपकी कोई मदद कर सकता हूं? क्या मैं आपका KYC बिना किसी company के आपका अप्रूव कर सकता हूं? इस वीडियो में हम इसी बारे में जानेंगे। पहले आप मेरे बारे में जान लीजिए। मैं PF Consultant अपने आप को कहता हूं, थोड़ा बहुत जानकारी रखता हूं, थोड़ा बहुत काम करता हूं। आपको जो मैं यहाँ बताने वाला हूँ ये मेरा प्रैक्टिकल अनुभव है, कृपया करके ध्यान से सुनिएगा। मैंने अपना व्हाट्सएप नंबर ऑनलाइन दिया हुआ है जिस पे मुझे लोग कंसल्ट करते हैं और बहुत सारे महान लोग ऐसे होते हैं जो बार-बार बताने के बाद भी सेम ही चीज़ बार-बार पूछते हैं। जैसे कि एक भाई साहब हैं, ये एक एग्जाम्पल है, ऐसा नहीं है कि ये इन पर्टिकुलर एक भाई साहब के बारे में बात है, ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बारे में हर रोज़ मेरे पास 10 के करीब एसएमएस आते हैं। 10 एसएमएस में यही बात कही जाती है कि हमारी company हमारा KYC नहीं कर रही है, कृपया करके आप किसी तरीके से हमारा KYC कर दीजिए। तो यहाँ देख लीजिए, हेलो हो गया, हेलो के बाद हो गया bank KYC अप्रूवल करना था, ठीक है। मैंने रिप्लाई प्रॉपर दिया है company से, ठीक है। मुझे bank KYC अप्रूवल कर दीजिए, कितने पैसे लगेंगे। मतलब बंदा सामने वाला हर हमेशा ऐसा ही होता है कि अगर मैं उसे बता भी दूंगा ना कि आपको company में जाना है या अगर करेक्शन नहीं हो रही है या फिर डिसेबल हो गया है, अगर मैं अपने सामने से रिप्लाई कर भी देता हूं तो भी लोग क्या करते हैं, लोग सीधे ऑफर करते हैं कि आपको कितने पैसे चाहिए आप ले लीजिए। जैसे जाने कितने लाखों करोड़ रुपए लेके बैठे हैं कि जितना मैं बोलूंगा उतना वो दे देंगे। तो आप कृपया करके ये समझ लीजिए कि अगर आपकी bank KYC अभी employer के पास Pending है तो वो केवल और केवल आपका employer ही कर सकता है। अगर आप यहाँ पे फेसबुक पे जाएंगे तो आपको भर भर के ऐड मिलेंगे जहां पे दावा किया जाता है कि हम आपकी bank KYC कर देंगे। अगर किसी को ज़्यादा खुजली मची हो, अगर किसी को अपना अकाउंट ख़राब करवाना हो तो कृपया करके आप फेसबुक पे जाइए, वहां पे आपको एक से एक फर्जी लोग, एक से एक फ्रॉड लोग मिलेंगे जो कि इस चीज़ का दावा करते हैं कि हम चुटकी बजाते ही आपका bank KYC कर देंगे, company की कोई ज़रूरत नहीं, पीएफ ऑफिस के सिस्टम की कोई ज़रूरत नहीं, हम आपकी KYC कर देंगे। ऐसे कुछ लोगों को मैं जानता भी हूं जो आज के टाइम 2024 में भी KYC कर रहे हैं। कुछ लोग 2000 में कर रहे हैं, कुछ लोग 3000 में कर रहे हैं, कुछ लोग अपनी ही अलग-अलग गणित बना के चल रहे हैं कि हम आपका पैसा जमा कर देंगे, हम आपका ऐसा कर देंगे, हम आपका वैसा कर देंगे। जब आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, जब आपका अकाउंट डिसेबल हो जाएगा, तब इनमें से कोई भी आदमी आपको नहीं नजर आएगा, सारे नंबर बंद हो जाएंगे, सारे नंबर ब्लॉक हो जाएंगे और फिर आप लेते रहना अपना पीएफ, ठीक है। आप कृपया करके अगर आपकी company KYC नहीं कर रही है, आपने सारे प्रयास करके देख लिए, आपने employer को बोल के देख लिया, आपने सब कुछ करके देख लिया, तो उस पीएफ को छोड़ दो। उस पीएफ को एफडी की तरह मान लो कि भाई वो 2 साल 4 साल के लिए ब्लॉक हो गई है, 2 साल 4 साल के बाद ही मेरी मिलेगी। सिंपल सा तरीका है, जब आप नई company को ज्वाइन करेंगे तो नई company आपकी KYC कर देगी। एक बार आपकी KYC नई company से हो जाए उसके बाद आप अपना पुराने आईडी को ट्रांसफ़र कर लीजिए और ट्रांसफ़र करने के बाद आप पैसा निकाल सकते हैं। पीएफ के अंदर ज़बरदस्ती नहीं है कि आपको वो पैसा निकालना ही निकालना है।
आपकी जो तनख्वाह आ रही है उससे आप खर्चा चला सकते हैं। अगर आप कहीं और से KYC कराएंगे आपकी KYC हो सकती है, लेकिन परेशानी ये है कि फिर आपका अकाउंट किसी भी समय ब्लॉक हो सकता है। ये जिस तरह के KYC करने वाले हैं वो सिर्फ आपका ही KYC नहीं कर रहे हैं, वो एक फर्जी आईडी बनाते हैं, फर्जी आईडी बना के उस आईडी से सिर्फ KYC करने का काम करते हैं। उन्हें ऐसे ही मुर्गे चाहिए होते हैं जो सीधे-सीधे बोले कि भैया बताओ कितने पैसे चाहिए, कितने पैसे चाहिए, हम इतने अमीर हैं कि हम आपको कितने भी पैसे दे सकते हैं। लोग देते हैं तभी इस तरह के ऐड फेसबुक पे और कुछ तो यूट्यूब पे भी महान लोग बैठे हैं जो इस तरह का यहाँ पे KYC करते हैं लोगों की। दोस्त मेरे, भाई मेरे, कृपया करके समझिएगा कि 2023 या फिर 2022 के अंदर में, 2022 से पहले ऐसा कोई सिस्टम नहीं था कि जहां पे KYC करने से किसी का ब्लॉक हो जाए, लेकिन 2022 नवंबर 2022 के बाद पीएफ ऑफिस ने इस सिस्टम को आइडेंटिफाई किया और उन्होंने ऐसा काम किया जिससे कि ये क्लियर हो गया कि अगर आप कहीं और से KYC कराएंगे तो वो एक अनजेन्युइन चीज़ मानी जाएगी और अनजेन्युइन चीज़ मानते हुए फिर आगे कभी भी आपका अकाउंट जो है डिसेबल हो सकता है। अभी भी आज के टाइम भी मेरे अनुमान से पचास हज़ार से एक लाख लोग ऐसे हैं जिनका अकाउंट डिसेबल कर दिया गया है और वो डिसेबल को कब खोला जाएगा वो पता नहीं है, दो साल हो चुके हैं। तो अगर आपको ऐसा लगे कि भाई साहब मेरा अकाउंट तो मेरे को बर्बाद करना है, तो आप जाइए फेसबुक पे जाइए, फेसबुक पे आपको ऐसे महान लोग मिल जाएंगे, कुछ आपको यूट्यूब पे भी मिल जाएंगे जो ये कहेंगे कि लाओ भाई हम आपकी KYC कर देते हैं, आप उन्हें पैसे दे दीजिए, आपका अकाउंट ख़राब होता है तो इसमें उनकी कोई जिम्मेवारी नहीं है। लेकिन कृपया करके मेरे पास बिल्कुल भी मत मैसेज कीजिए कि मैं आपकी कोई KYC कर दूं, मैं यहाँ पे कोई जादूगर नहीं हूँ। आपका जो सिस्टम है वो सिस्टम मैं बता सकता हूँ। आपने रिक्वेस्ट लगाई, बैंक से वेरीफाई हो गई, बैंक से वेरीफाई होके आपकी कंपनी में चली गई। अगर कंपनी में रिक्वेस्ट गई है तो कंपनी वाला ही उसको ओके कर सकता है, कोई तीसरा आदमी उसको ओके नहीं कर सकता है, ना ही आपका पीएफ ऑफिस उसे ओके कर सकता है। कंपनी बंद हो गई तो क्या करेंगे भाई, कंपनी बंद है क्या होगा फिर? अगर कंपनी बंद है तो आपका ऑनलाइन KYC नहीं होगा, फिर आपको ऑफलाइन जाके फॉर्म भरना है, ऑफलाइन फॉर्म नॉन आधार भरना है। जिस बैंक में आपकी सैलरी आती है उस बैंक के मैनेजर से एक फॉर्म साइन करा लेना है कि भैया हमारी सैलरी इस खाते में आती है, हम इस खाते के, हम इस बैंक के अंदर ब्रांच के खाता धारक हैं, ऐसा करके लिख के दे देगा। वो फॉर्म आप जाके पीएफ ऑफिस में जमा करो, जो आपका पैसा है आप निकाल लोगे। सिस्टम से अगर चलोगे, अगर सुरक्षित चलोगे तो आपका पीएफ और आपका अकाउंट सुरक्षित रहेगा। और अगर आपको खतरों का खिलाड़ी बनना हो तो मोस्ट welcome है, लेकिन इसमें मैं आपकी हेल्प नहीं कर पाऊंगा। आशा करूंगा ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच जाएगी जो मुझसे KYC करवाना चाहते हैं। मैं किसी की भी KYC नहीं कर सकता हूं, मेरे पास कोई ऐसी जादुई शक्ति नहीं है कि मैं यहाँ पे बैठे-बैठे किसी का करेक्शन कर दूं, किसी का मैं पीएफ का निकाल दूं। मैं ओनली वही काम कर सकता हूं जो जेन्युइन तरीके से आपका ऑनलाइन में काम हो सकता है। मैं आपको किसी भी परेशानी का सॉल्यूशन बता सकता हूं कि ये ये करने से इस परेशानी का सॉल्यूशन हो जाएगा। अगर आपको कंसल्टेशन चाहिए हो, आप मेरे से कंसल्टेशन लीजिए, जो जो स्टेप्स बताए जा रहे हैं उनको फॉलो कीजिए, उनको फॉलो करने से आपका काम होगा, इस चीज़ की मैं आपको गारंटी दे सकता हूं। लेकिन ये गारंटी बिल्कुल नहीं दूंगा कि मैं आपका KYC कर दूंगा, मैं आपका करेक्शन कर दूंगा, मैं आपका डिसेबल को चालू कर दूंगा, ऐसी कोई गारंटी मेरे पास नहीं है, ना ही कोई भी आदमी दे सकता है। अगर कोई आदमी दे रहा है तो 100% मैं आपको कह रहा हूं कि वो आपके साथ फ्रॉड कर रहा है। आशा करूंगा आप बात को समझे होंगे। अगर आपको कंसल्टेशन चाहिए, मैं अपना नंबर देता हूं, आप सिर्फ जेन्युइन कंसल्टेशन चाहिए हो तो आप ज़रूर मैसेज कर सकते हैं। साथ में ही अगर आपको पीएफ का काम सीखना हो, क्या गलती करने से पीएफ अकाउंट ब्लॉक हो सकता है, क्या गलती करने से आपके पैसे फंस सकते हैं, ये सब चीज़ें अगर अच्छे से डिटेल में सीखनी हो, समझनी हो तो आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। मेरा उद्देश्य है कि मैं एक लाख लोगों को ट्रेन करूं, क्योंकि यहाँ पे गलत जानकारी होने की वजह से लोगों का काम अटकता है, लोगों का पीएफ फंसता है। तो अगर एक लाख काम करने वाले होंगे तभी जाके वो आठ करोड़ लोगों को सर्विस दे पाएंगे। आठ करोड़ लोग लगभग के हो जाएंगे 2030 तक, तो 2030 तक वो उन आठ करोड़ लोगों को कौन बताएगा? सही जानकारी होगी नहीं तो उनको समझ कैसे आएगा? आठ करोड़ लोग ऐसे ही कुछ भी तुक्का मारते रहेंगे। आज 90% जो वीडियो यूट्यूब पे पड़ी है वो फर्जी वीडियो है, उसमें कोई सच्चाई नहीं है। जो बनाने वाला है उसको कुछ पता नहीं यूट्यूब का, लेकिन वो यूट्यूब पे पेले जा रहा है, वीडियो पे वीडियो पे ले जा रहा है, वीडियो पे वीडियो पे ले जा रहा है, क्योंकि यूट्यूब पे कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है ना। कुछ भी आप बोल दो तो कोई उसमें देखने वाला, कोई क्रॉस चेक करने वाला नहीं है। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर आप मेरे से बैंक KYC कराना चाहते हैं तो कृपया करके ऐसा मत कीजिए, ना तो मेरे से ना किसी और से बैंक KYC कराइए। अगर आपके पास ज़्यादा पैसे हैं तो अपने कंपनी का जो अकाउंटेंट है या कंपनी का जो एचआर है उसको बोलो कि भाई मैं तेरे को पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, जितना आपकी इच्छा हो, जितना आपका समर्थ हो, उसको पैसे दीजिए ताकि वो आपकी KYC अपने ही कंपनी की आईडी से कर दे। आशा करूंगा ये चीज़ आप समझे होंगे। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।